हेलो स्टूडेंट, मैं Dr. anju mittal और मैं आज आपको Megasporophyll के बारे में हम CYCAS के Megasporophyll, यहाँ पर स्पोरोफिल Megasporophyll मिलके कोन का निर्माण नहीं करती और इनके जो स्ट्रक्चर है वो स्कैटर्ड रहते हैं इसके लीव्स के बीच बीच में एपेक्स पर, और ये लूजली अरेंज्ड है और ये स्पाइरली, अ, यहाँ पर एपेक्स पर, अ, बना होती हैं। और साथ में, अ, स्पोरोफिल यह एक फ्लैट और लीफ लाइक स्ट्रक्चर है। इनको थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया जा सकता है, जहाँ पर नैरो पीटियोलर पोर्शन और एक as a short as a stalk के रूप में है, और मिडिल जो पोर्शन है वो, अ, जिसमें ओव्यूल का फॉर्मेशन यहाँ पर लगते हैं, ओव्यूल बनते हैं लगते हैं। अ, और तीसरा जो एपिकल पोर्शन है वो, अ, एक, अ, अ, बंद है या स्टराइल पोर्शन है, और ये, अ, अलग-अलग स्पीशीज़ में इनके जो स्ट्रक्चर हैं अपर पार्ट वो अलग होते हैं। तो यहाँ पर हम कुछ, अ, जो मेन, अ, इंडिया में पाए जाने वाली कुछ स्पीशीज़ के हम स्ट्रक्चर यहाँ पर, अ, बता रहे हैं, जिसमें सबसे पहले, अ, रिवोल्यूटा, यहाँ पर ये करीब, अ, टेन टू ट्वेंटी सेंटीमीटर लॉन्ग होते हैं और जो अब, अ, स्टराइल पार्ट है वो, अ, लैंसियोलेट या ओविट जैसा है और डिसेक्टेड है, कई लूप्स में ये डिवाइड है और ये लूप्स में यहाँ पर इनके साथ में यहाँ पर एक फैदरी, अ, अपीयरेंस इसके अपर पोर्शन पर मिलते हैं और साथ में करीब दो से लेके, अ, टू से ट्वेल्व तक इनके अंदर ओव्यूल यहाँ पर मिड पोर्शन पर अरेंज है। और दूसरा है यहाँ पे सर्सिनेलिस, जिसमें इसका जो एपिकल पोर्शन है वो थोड़ा उसमें लॉन्ग और नैरो है और ये करीब इनकी जो लेंथ है, लेंथ है स्पोरोफिल की फिफ्टीन टू ट्वेंटी सेंटीमीटर के लेंथ के हैं और ये सेवन पॉइंट फाइव, अ, फाइव सेंटीमीटर, अ, या टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर के ये लॉन्ग होते हैं और ये भी लैंसियोलेट और टैपरिंग एंड के साथ में है और यहाँ पे जो लीफी पार्ट है वो बहुत ही रिड्यूस है और डेंटेट, अ, यहाँ पे इनके मार्जिन्स यहाँ पे, अ, मिलते हैं और इनका जो इसमें, अ, इनमें, अ, जो ओव्यूल का जो साइज़ है वो प्लांट किंगडम में सबसे लार्जेस्ट प्लांट किंगडम में इसके अंदर माने जाते हैं सर्सिनेलिस के अंदर। और साथ में ही अब है रम्फियाई, और यहाँ पे, अ, जिसमें रम्फियाई के अंदर, अ, CYCAS रम्फियाई जो वेरी लॉन्ग और करीब ये twenty two twenty three centimetre के होते हैं, जिसमें ये एक लॉन्ग बेसल पोर्शन है और जो पीटियोलर रीजन से है और साथ में ही ये ब्रॉड है, वो वन टू सेंटीमीटर के हैं और शॉर्ट स्पाइन एरिया इनके अंदर एपिकल पोर्शन है और रिड्यूस पिन्ना यहाँ पर मिलते हैं और इनके जो ओव्यूल जो नंबर है बहुत ही रिड्यूस है और ये पेयर्स के अंदर मिलते हैं फर्टाइल मिडिल पोर्शन के अंदर। और यहाँ पे इस तरह से डिफरेंट पैक्टिनेटा जिसमें ब्रॉड यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं पोर्शन, जो एपिकल पोर्शन है वो ब्रॉड है। और ये इनका जो ओव्यूल का डेवलपमेंट है यहाँ पर माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर ये ओव्यूल का फॉर्मेशन और उनके अंदर गैमेटोफाइट का बनना, इनके बारे में हम स्टडी करेंगे। तो Female gametophyte का फॉर्मेशन यहाँ पर आ, कैसे होता है और उससे पहले इनके जो स्पोरेंजियम का निर्माण किस तरह होता है, तो हम सबसे इसके जो स्पोरेंजिया का निर्माण कैसे होता है, तो ये जहाँ से इसके एक्सेस Megasporophyll की एक्सेस के सेल्स से और ये यूस्पोरेंजिएट पैटर्न में इनमें डेवलपमेंट होता है। जब न्यू सैलस और ये जो स्ट्रक्चर है स्पोरोजिनस स्ट्रक्चर का एक स्ट्रक्चर बन रहा है, तो इनके साथ की सेल्स हैं एक कवर बना रही हैं इनके स्पोरेंजियम के दोनों ओर, जिसे हम कहेंगे इंट्यूगमेंट। एक सिंगल इंट्यूगमेंट जो न्यूसैलस या स्पोरोजिनस टिश्यू को कवर किए हुए है और इनकी थ्री लेयर ये डिवाइड रहती है। और अगर ये इंट्यूगमेंट है, इनमें कुछ स्पीशीज़ जैसे कि एफिड्रा में है, ये आ, आ, दो इंटीग्यूमेंट मिलते हैं, टू लेयर्स मिलते हैं, तो हम बायोटैक्मिक कहेंगे। यहाँ पे एक ही लेयर बनती है जो थ्री लेयर्स में डिवीज़न है इनमें। और यहाँ पर ये न्यू सैलस को कवर करते हुए एक जहाँ एपिकल पोर्शन पर ये थोड़ा सा इनमें स्पेस मिलता है, जिससे हम कहेंगे माइक्रोपाइल कहते हैं। और अब ये न्यू सैलस टिश्यू या स्पोरोजिनस टिश्यू है, उनके जो माइक्रोपाइल के सेल वाल के पास वाली सेल है as a spore mother cell के रूप में काम कर रही है, जहाँ पे मियोसिस होगा, यहाँ पर मेगास्पोर का निर्माण होता है। अब ये ये जो इनमें डिवीज़न होगा वो डिवीज़न होगा अर्धगुणसूत्री विभाजन, जहाँ पर एक लीनियर फोर मेगास्पोर बनेंगे जिसके अंदर थ्री माइक्रोपाइल साइड के मेगास्पोर है वो डीजनरेट हो जाएँगे। ओनली लोअर जो सेल है मेगास्पोर वो ही फंक्शनल रहती है। इस तरह से फंक्शनल मेगास्पोर अपने साइज में इंक्रीज होती है न्यू सैलस या जो रिमेनिंग स्पोरोजिनस टिश्यू है और वो एज ए न्यूट्रिटिव लेयर के रूप में काम कर रहा है। और इंट्यूगमेंट है जिसको हम थ्री लेयर में डिवाइड कर सकते हैं, आउटर फ्लैशी लेयर और सेंटर मिडिल स्टोनी लेयर और इनर मोस्ट है वो भी फ्लैशी लेयर कहलाती है। और इनके वैस्कुलर जो सप्लाई है वो इनके लोअर पोर्शन जहाँ पर ये ओव्यूल जुड़े हुए हैं स्टॉक के द्वारा स्पोरोफिल से, और ये जो स्ट्रैंड है ये इनके ब्रांचेस डिवाइड हो जाती है और एक ब्रांचेस हैं वो एक ओव्यूल के प्लेसेंटा जहाँ पे ये ओव्यूल का न्यूसेलस जुड़ा हुआ है और दूसरी जो ब्रांचेस हैं वो साइड के ओव्यूल की ओर जा रही हैं दोनों तरफ से। और इस तरह से इनमें वैस्कुलर सप्लाई होती है और ये सेंटर के अंदर न्यूसेलस हैं और यहाँ पर एक सेंटर में स्पोरो फंक्शनल मेगास्पोर्स जो फर्स्ट गैमेटोफाइट की सेल कहलाती है और इससे बनेगा Female gametophyte. Female gametophyte के निर्माण के समय यहाँ पर बहुत सारे आ, ये, ये जो न्यूक्लियाई है फ्री न्यूक्लियाई यहाँ पर ये सबसे पहले इनमें फ्री न्यूक्लियाई डिवीज़न से बहुत सारे यहाँ पे न्यूक्लियाई बन जाते हैं। तो यहाँ पे आ, ये आ, बहुत सारे जो न्यूक्लियाई है वो सारे परिधि की ओर या पेरिफेरल साइड में ये अरेंज हो जाते हैं और उसके एज ये उसके बाद में यहाँ पर परिधि से सेंटर पेरिफेरल से सेंटर की ओर यहाँ पर गैमेटोफाइट का निर्माण शुरू होता है और यहाँ पर भ्रूणपोष भी कहलाता है। ये जो गैमेटोफाइट है उसे एंडोस्पर्म भी कहेंगे और जो कि कुछ जो सेल्स हैं अपर साइड में सेल्स हैं जो यूनी न्यूक्लियर सेल्स हैं, अपर साइड में माइक्रोपाइल वाली सेल्स हैं और ये जहाँ पर आर्किगोनिया का डेवलपमेंट होता है। और रिमेनिंग जो टिश्यू है वो या तो सिंगल न्यूक्लियाई और अगुणित अवस्था इनके अंदर होती है या उनकी कोशिकाएँ त्रिगुणित भी हो सकती हैं। और जो अपर पार्ट है, एपिकल पोर्शन वाला पार्ट है और इनके अंदर बनती है आर्किगोनिया और ये अपने साइज़ में ये इंक्रीज़ करती हैं और एज ए जहाँ जिससे कि आर्किगोनिया बन रही है और ये आर्किगोनियल इनिशियल के रूप में काम करती है। और इनमें एक पैरिक्लिनल डिवीज़न से एक बाहर की ओर सेल बन रही है और एक एक जो सेल्स हैं एक सेल यहाँ पर जो जो टू सेल्स बन रही है बाहर की ओर पेरिफेरल पेरिक्लिनल डिवीजन से वॉल, प्राइमरी वॉल के रूप में काम करेगी और जो इनर सेल है वो एज ए सेंट्रल सेल के रूप में काम करती है। सेंट्रल सेल में डिवीज़न से टू सेल बनेगी, एक तो प्राइमरी वेंटर सेल और केनाल सेल, और जो अपर सेल है उसके एंटीक्लिनल डिवीज़न से यहाँ पर फोर कवर सेल का निर्माण होता है और फोर कवर सेल एक ट्रांसफर डिवीज़न से एट सेल का एक नेक के ना नेक कवर सेल का निर्माण करती है। तो ये सिमिलर स्ट्रक्चर जैसे कि हम टेरिडोफाइटा में आर्किगोनिया के डेवलपमेंट में पढ़ते हैं और यहाँ पर एक नेक केनाल और वेंटर केनाल और एक एक्स सेल का यहाँ पर निर्माण हुआ आर्किगोनिया के अंदर और इनके आर्किगोनिया का जो नंबर है वो अलग-अलग स्पीशीज़ में अलग हो सकता है कि एक गैमेटोफाइट में इनका जो नंबर है वो टू से लेके सिक्स नंबर तक हो सकता है। आर्किगोनियल चैम्बर और एक पॉलन चैम्बर जो न्यू सैलस और गैमेटोफाइट के बीच में बनने वाला चैम्बर वो कहलाएगा पॉलन चैम्बर और आर्किगोनिया चैम्बर आर्किगोनिया गैमेटोफाइट और यहाँ पे न्यू सैलस के बीच का जो स्पेस है वो कहलाएगा आर्किगोनियल चैम्बर। तो ये ओव्यूल के स्ट्रक्चर में हम इसके जहाँ पर ये पूर्ण रूप से ओव्यूल का निर्माण यहाँ पर हो गया है, जिसके अंदर आ, आ, हमें इंट्यूगमेंट्स थ्री लेयर नज़र आ रहे हैं, बीच में स्टोनी लेयर है और nucellus remaining gametophyte remaining sporogenous tissue जो एक लेयर के रूप में यहाँ पर रह गया है। और यहाँ पर हम स्टोनी लेयर को स्कैलरोटेस्टा कहते हैं, आउटर फ्लैशी फ्लैशी लेयर को हम सार्कोटेस्टा कहते हैं। तो ये इंट्यूगमेंट जो कि थ्री लेयर में डिवाइड है, उसके बाद में flash nucellus remaining sporogenous tissue, उसके बाद में गैमेटोफाइट। गैमेटोफाइट ये साइज में इनलार्ज हो गया और इसमें प्रेजेंट है आर्कीगोनिया। और ये माइक्रोपाइल जहाँ पर ये स्टॉक के जस्ट अपोजिट एक स्पेस का फॉर्मेशन कर रहे हैं पॉलन्स के एंट्रेंस के लिए, और लोअर पोर्शन कहलाएगा स्टॉक वाला कैलाइजल और अपर है माइक्रोपाइल। तो ये एक स्ट्रेट अवस्था में माइक्रोपाइल एंड इसका स्टॉक इस एक स्ट्रेट अवस्था के अंदर यहाँ पर प्रेजेंट है। तो यहाँ पे नेक केनाल सेल्स जहाँ पर ये एक फ्लूइड का निर्माण ये फर्टिलाइजेशन के समय इनमें निर्माण होता है। तो परिपक्व स्त्रीधानी जहाँ पे टू से फोर ये नेक कवर सेल का निर्माण होता है इसमें, और इनकी जो है नंबर ऑफ आर्कीगोनिया का नंबर इसमें अलग-अलग स्पीशीज़ में अलग होता है, वो करीब टू से लेके सिक्स नंबर इनका हो सकता है। तो ये Megasporophyll पर इनमें स्पोरेंजियम का निर्माण, यानी कि स्पोर, बहुत सारे स्पोरेंजिया यहाँ पे नहीं बनते और एक ही स्पोर बनता है, वो उसी स्पोरेंजियम के अंदर गैमेटोफाइट का निर्माण होता है और स्पोर का जो नंबर है वो भी थ्री से लेके वन हो जाता है और ये गैमेटोफाइट ही एक ही गैमेटोफाइट का निर्माण बनता है। गैमेटोफाइट को एंडोस्पर्म, क्योंकि वो न्यूट्रिटिश न्यूट्रिशन का काम कर रहा है, जबकि इसके अंदर एम्ब्रियो बनेगा तो वो उसके न्यूट्रिशन के रूप में Female gametophyte उसे न्यूट्रिशन देगा, तो इसे एंडोस्पर्म भी कहा जाता है।